नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल exam learner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग TGT PGT दो हज़ार इक्कीस के लिए इतिहास विषय का प्रैक्टिस सेट दूसरा हल करेंगे। इसके पहले हम आपको बता दें कि प्रैक्टिस सेट पहला अपलोड हो चुका है, तो जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वहां से देख सकते हैं। तो वीडियो को आप लोग लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और पीडीएफ इसका हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहां से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप टेलीग्राम पर जाके Exam Learner लिख करके सर्च भी करके आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, किसका मत है कि कोई भी हिंदू, मुस्लिम और अंग्रेज वस्तुनिष्ठ इतिहासकार नहीं लिख सकता? तो चार विकल्प है, इनमें बताना है कि कौन सा सही है। तो यहाँ जो सही हो जाएगा B option, R C Majumdar. R C Majumdar का मत था कि कोई भी हिंदू, मुस्लिम और अंग्रेज वस्तुनिष्ठ इतिहास नहीं लिख सकता है। तो याद रखिएगा बी ऑप्शन यहाँ सही है। दूसरा क्वेश्चन है, किसने पूर्वी पाकिस्तान को एक स्वतंत्र गणराज्य बांग्लादेश के नए नाम से घोषित किया? तो यहाँ पे जो सही होगा बी ऑप्शन, शेख मुजीबुर रहमान। उन्नीस सौ सत्तर सन जो है आप याद रख सकते हैं, उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर में शेख मुजीबुर रहमान के नेतृत्व में बांग्लादेश की स्वायत्तता का आंदोलन वह शुरू हो गया और पूर्वी पाकिस्तान अर्थात बांग्लादेश की जनता पूर्णतया मुजीबुर रहमान के साथ थी और सोलह दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को स्वतंत्र बांग्लादेश का उदय हुआ। तीसरा क्वेश्चन है, the story of the integration of the Indian states, ये पुस्तक के लेखक पूछा गया है कौन है? तो यहाँ से हो जाएगा D option, V P Menon. The story of the integration of the Indian states नामक पुस्तक के लेखक वी पी मेनन हैं और इस पुस्तक का प्रकाशन उन्नीस सौ पचपन में लंदन स्थित जो है लॉन्गमैन प्रकाशन में द्वारा किया गया था। यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा। चौथा क्वेश्चन है, इलाहाबाद में उन्नीस सौ पैंतीस में हुई उत्तर प्रदेश किसान कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष कौन थे? तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा, जे एल नेहरू यानी कि जवाहरलाल नेहरू। सन उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में इलाहाबाद में हुई उत्तर प्रदेश किसान कॉन्फ्रेंस के अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे और इस कॉन्फ्रेंस में किसानों की समस्याओं तथा अंग्रेजों के द्वारा किसानों पर किए जा रहे अत्याचार के बारे में भी विचार किया गया था। तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। पांचवा क्वेश्चन है, सी आर फार्मूला जिसे राजगोपालाचारी योजना कहा जाता है का विरोध किसने किया था? तो मोहम्मद अली जिन्ना ने किया था। बी विकल्प सही हो जाएगा। चक्रवर्ती राजगोपालाचारी ने उन्नीस सौ चौवालीस में एक फार्मूला निकाला था जिसमें उन क्षेत्रों के लिए आत्मनिर्णय के अधिकार के आधार पर समझौता सुझाया गया था जो कि मुस्लिम बहुल वाले थे। इसे ही सी आर फार्मूला या राजा जी फार्मूला कहा जाता है। इस फार्मूले पर गांधी जी एवं मोहम्मद अली जिन्ना के मध्य वार्तालाप एवं पत्र व्यवहार हुआ, किंतु जिन्ना ने इसका विरोध किया और यह असफल रहा। छठवां क्वेश्चन है, उर्दू कवि जो कि द्वितीय और तृतीय गोलमेज सम्मेलन दोनों के प्रतिनिधि थे, यानी कि भाग लिए थे, तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे मोहम्मद इकबाल। दूसरा गोलमेज सम्मेलन लंदन में सात सितंबर उन्नीस सौ इकतीस से एक दिसंबर उन्नीस सौ इकतीस तक यह चला था और तीसरा गोलमेज सम्मेलन यह आपका सत्रह नवंबर उन्नीस सौ बत्तीस से चौबीस दिसंबर उन्नीस सौ बत्तीस तक चला था। तो याद रखिएगा आप लोग जो है तीसरा गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ बत्तीस और दूसरा गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ इकतीस और पहला जो गोलमेज सम्मेलन हुआ था वह आपका उन्नीस सौ तीस में हुआ था। तो तीनों जो है याद रखिएगा। तो यहाँ पे जो है पूछा गया है कि उर्दू कवि जो कि द्वितीय और तृतीय गोलमेज सम्मेलन दोनों के प्रतिनिधि थे वह थे मोहम्मद इकबाल। इन दोनों सम्मेलनों में जो है उर्दू कवि मोहम्मद इकबाल ने भाग लिया था और द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी ने कांग्रेस के प्रतिनिधि के रूप में भाग लिया था। सातवां क्वेश्चन है, भारतीय फैक्ट्री अधिनियम पहली बार कब लागू किया गया? तो यह अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में लागू किया गया। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। भारतीय फैक्ट्री अधिनियम अठारह सौ इक्यासी में लॉर्ड रिपन, यदि पूछा जाए किसके शासनकाल में, तो लॉर्ड रिपन के काल में यह सर्वप्रथम लागू हुआ और इस अधिनियम के तहत सात वर्ष से कम आयु के बच्चों को काम करने से प्रतिबंधित किया गया और सात से लेकर के बारह वर्ष तक के बच्चों के कार्य की अवधि को नौ घंटे निर्धारित किया गया। महीने में चार दिन के अवकाश की भी इसमें व्यवस्था की गई थी। भारतीय फैक्ट्री अधिनियम जो कि पहला पूछा गया है कब लागू हुआ था, अठारह सौ इक्यासी ईस्वी। आठवां क्वेश्चन है, स्वामी दयानंद सरस्वती की प्रसिद्ध कृति का क्या नाम है जिसमें उनके विचार प्रकाशित हैं? तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा, सत्यार्थ प्रकाश। सत्यार्थ प्रकाश की रचना अठारह सौ पचहत्तर अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में हिंदी भाषा में आर्य समाज के प्रवर्तक स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी और इसका प्रमुख उद्देश्य आर्य समाज के सिद्धांतों का प्रचार प्रसार करना था। तो यहाँ से दो प्रश्न जो है आपका पूछा जा सकता है कि सत्यार्थ प्रकाश की रचना किसने की, तो आपका आंसर होगा स्वामी दयानंद सरस्वती ने। अब यह जो है कब प्रकाशित हुआ था, तो अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में। नौवां क्वेश्चन है, निम्न में से किसे धोंधू पंत के नाम से भी जाना जाता है?
तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा, नाना साहब को। नाना साहब का वास्तविक नाम धोधोपंत था। वे अंतिम पेशवा बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र थे। कानपुर में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेता नाना साहब को तात्या टोपे का सक्रिय सहयोग प्राप्त था। नाना साहब ने जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में कहाँ से नेतृत्व किए थे? तो ये कानपुर से नेतृत्व किए थे। दसवां क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के दौरान वीर कुंवर सिंह का संबंध था। तो इनका संबंध था बिहार से। प्रश्न कई बार पूछा गया है, याद रखिएगा। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में वीर कुंवर सिंह ने जगदीशपुर नामक स्थान जो कि बिहार में पड़ता है, बिहार से जो है भारतीयों का नेतृत्व कर रहे थे। कानपुर से नाना साहब और तात्या टोपे, लखनऊ से हजरत बेगम महल तथा अवध में जो है मौलवी अहमदुल्लाह ने विद्रोह का नेतृत्व किया था। तो यहाँ से भी प्रश्न जो है बनता है, याद रखिएगा। लखनऊ से अक्सर पूछा जाता है, तो बेगम हजरत महल यहाँ से नेतृत्व की थी और कानपुर से जो है नाना साहब और अवध से जो है अवध से याद रखिएगा मौलवी अहमदुल्ला ने नेतृत्व किया था। अगला जो क्वेश्चन है, एज ऑफ कंसेंट एक्ट अठारह सौ साठ ईस्वी में लड़कियों के विवाह की आयु कितनी निर्धारित की? तो दस वर्ष निर्धारित किया है। ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। ईश्वरचंद्र विद्यासागर के प्रयासों के फलस्वरूप अठारह सौ साठ ईस्वी में एज ऑफ कंसेंट एक्ट पारित हुआ, जिसने जिसमें जो है महिलाओं के विवाह की न्यूनतम आयु दस वर्ष कर दी गई थी, जबकि शारदा एक्ट के माध्यम से लड़कियों के न्यूनतम वैवाहिक आयु वह चौदह वर्ष और लड़कों की आयु अट्ठारह वर्ष तय की गई थी। तो शारदा एक्ट में यदि पूछा जाएगा तो लड़कियों की न्यूनतम आयु वह चौदह वर्ष था और लड़कों का अट्ठारह वर्ष। लेकिन यहाँ पूछा गया है एज ऑफ कंसेंट एक्ट अठारह सौ साठ ईस्वी में लड़कियों के विवाह की आयु कितनी निर्धारित की गई थी? तो दस वर्ष निर्धारित की गई थी। दोनों ही याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। बारहवां क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही होगा, बदरुद्दीन तैयब जी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का तीसरा वार्षिक अधिवेशन अठारह सौ सतासी ईस्वी में मद्रास में आयोजित हुआ और इसकी अध्यक्षता बदरुद्दीन तैयब जी ने की। ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे। और तेरहवां क्वेश्चन है, भारत में स्थापित होने वाला पहला वाणिज्यिक बैंक कौन सा था? तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही होगा, बैंक ऑफ कलकत्ता। यूरोपीय पद्धति पर आधारित भारत का प्रथम बैंक विदेशी पूंजी के सहयोग से अलेक्जेंडर एंड कंपनी द्वारा बैंक ऑफ हिंदुस्तान नाम से सत्रह सौ सत्तर ईस्वी से कोलकाता में स्थापित किया गया, किंतु यह बैंक शीघ्र ही असफल हो गया और सन अठारह सौ साठ सॉरी अठारह सौ छह ईस्वी में। अठारह सौ छह ईस्वी में बैंक ऑफ बंगाल और सन अठारह सौ चालीस में बैंक ऑफ बॉम्बे तथा अठारह सौ तैंतालीस ईस्वी में बैंक ऑफ मद्रास की स्थापना की गई थी। तो यहाँ पूछा गया भारत में स्थापित होने वाला पहला वाणिज्यिक बैंक कौन सा था? तो वह था बैंक ऑफ कलकत्ता, जिसकी स्थापना अठारह सौ छह ईस्वी में की गई थी। अगला जो क्वेश्चन है, पुराने गारंटी व्यवस्था के अधीन रेलवे में निवेश करने वाले ब्रिटिश कंपनियों को गारंटीत लाभांश का आश्वासन था कितना? तो यह था पाँच प्रतिशत। सी विकल्प सही हो जाएगा। अठारह सौ पचास के बाद ब्रिटेन के पूंजीपतियों ने अपने धन पर लाभ कमाने के लिए भारत में बड़े पैमाने पर पूंजी का निवेश, रेल निर्माण, सरकार को कर्ज, चाय, रबर, कॉफ़ी आदि उद्योगों में निवेश किया। लाभ की गारंटी के अंतर्गत रेल निर्माण पूंजी रेल निर्माण में पूंजी निवेश पर जो है सरकार द्वारा यह चार दशमलव पाँच से लेकर के पाँच प्रतिशत तक की गारंटी दी गई थी। तो ऑप्शन में पाँच प्रतिशत दिया गया है, सी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। पंद्रहवां क्वेश्चन है, क्लाइव ने एक व्यक्ति के जाली हस्ताक्षर का प्रयोग किया था, वह कौन था? तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा, वाटसन। और सोलहवां क्वेश्चन है, डलहौजी के पहले विलय का सिद्धांत किस राज्य पर लागू किया जा चुका था? तो यह यहाँ पे डी ऑप्शन सही होगा, उपर्युक्त सभी, मांडवी, कोलाबा और जालौर और सूरत पर भी। विलय का सिद्धांत सर्वप्रथम ईस्ट इंडिया कंपनी के कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा अठारह सौ चौंतीस अठारह सौ चौंतीस में प्रयोग किया गया और यद्यपि इसका सर्वाधिक प्रयोग लॉर्ड डलहौजी द्वारा किया गया और सर्वप्रथम कंपनी के द्वारा अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में मांडवी राज्य को इस सिद्धांत के द्वारा जो है हस्तगत किया गया, यानी कि विलय किया गया। उसके बाद अठारह सौ चालीस ईस्वी में कोलाबा तथा जालौर व अठारह सौ बयालीस ईस्वी में सूरत को कंपनी द्वारा हस्तगत यानी कि विलय किया गया था। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी। और सत्रहवां क्वेश्चन है, दलदली स्थल सुतानती में सोलह सौ नब्बे में किसने कलकत्ता की आधारशिला रखी थी? तो जाब चारनाक ने। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। एक ब्रिटिश बस्ती के रूप में कोलकाता का इतिहास वह सोलह सौ नब्बे ईस्वी में British British East India Company के एक अधिकारी जाब चारनाक के द्वारा यहाँ एक पर एक व्यापारिक चौकी की स्थापना से शुरू होता है। आगे चलकर कोलकाता भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का सबसे प्रमुख केंद्र बन गया और उन्नीस सौ बारह ईस्वी तक कोलकाता यह ब्रिटिश भारत की जो है राजधानी भी रही। अठारहवां क्वेश्चन है, राजा टोडरमल द्वारा किस भू राजस्व व्यवस्था को विकसित किया गया था? काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये।
तो डी ऑप्शन सही होगा, जब्ती प्रणाली। मुगल सम्राट अकबर के समय में राजा टोडरमल ने जब्ती नामक भू राजस्व व्यवस्था का विकास किया था, जिसमें भूमि की पैमाइश की जाती थी एवं खेतों की कुल खेतों की वह पैदावार को आंकने के आधार पर करों की दर का निर्धारण किया जाता था। वह एक अच्छा विद्वान भी था तथा उसने भागवत पुराण, किसका? तो भागवत पुराण का फारसी अनुवाद भी किया था और पंद्रह सौ नवासी ईस्वी में टोडरमल की मृत्यु हो गई थी। तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, कश्मीर में ऋषि सिलसिला का संस्थापक कौन था? तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही होगा, शेख नूरुद्दीन। सूफी विचारधारा से प्रेरित ऋषि आंदोलन कश्मीर में शेख नूरुद्दीन ऋषि द्वारा चलाया गया और कश्मीर में पंद्रहवीं सोलहवीं सदी में सूफीवाद के ऋषि पंथ का उदय हुआ और शेख नूरुद्दीन ऋषि को नंद ऋषि के नाम से भी जाना जाता है, जिसने कश्मीर के लोगों के जीवन पर गहरा प्रभाव डाला। तो सी ऑप्शन सही है यहाँ। बीसवां क्वेश्चन है, भारत में सूफी मत के बारे में निम्न में से कौन सी टिप्पणी सही नहीं है? तो आप देख सकते हैं यहाँ पे चार ऑप्शन है, आपको बताना है कि कौन सा यहाँ सही होगा। पूछा गया है कि सूफी मत के बारे में कौन सी टिप्पणी सही नहीं है। तो यहाँ जो आपका सही हो जाएगा सी ऑप्शन की चिश्ती ये दक्षिण भारत में सक्रिय थे, जबकि दिल्ली तथा आसपास के इलाके सुहरावर्दियों के क्षेत्र थे। तो ये आपका सही नहीं है। सूफी मत ये इस्लाम धर्म में उदार, रहस्यवादी और संश्लेषणात्मक प्रवृत्तियों का जो है प्रतिनिधित्व करने वाली विचारधारा है। सूफी मत में मुख्यतः चिश्ती और सुहरावर्दी जैसे दो प्रमुख सिलसिले भारत में प्रचलित हुए। चिश्ती भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश में फैले हुए थे और भारत के अजमेर को इन्होंने सर्वप्रथम अपना आध्यात्मिक केंद्र बनाया, जबकि सुहरावर्दी सिलसिले का मुख्यालय वह मुल्तान में था। तो यहाँ पे आपका सी ऑप्शन क्या है, ये सही नहीं है। इक्कीसवां क्वेश्चन है, कौन अकबर का समकालीन होते हुए भी आईने अकबरी में उल्लिखित नहीं है? तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा, तुलसीदास। तुलसीदास ये मुगल सम्राट अकबर के समकालीन थे। अकबर के दरबारी कवि अबुल फजल ने अपनी कृति अकबरनामा की तीसरी जिल्द आईने अकबरी में तुलसीदास का उल्लेख नहीं किया है। तो यदि पूछा जाए आईने अकबरी किसके द्वारा लिखा गया है, तो अबुल फजल के द्वारा ये लिखा गया है। अगला जो क्वेश्चन है, किस मुगल सम्राट का राज्याभिषेक दो बार किया गया? तो वह था औरंगजेब। डी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। औरंगजेब का राज्याभिषेक दो बार किया गया। पहला सामूगढ़ की विजय एवं आगरा को अपने अधिकार में कर लेने के बाद वह सोलह सौ अंठावन ईस्वी को दिल्ली में प्रथम राज्याभिषेक और दूसरा शाह शुजा और दारा को अंतिम रूप से परास्त करने के उपरांत सोलह सौ उनसठ को हुआ था। और प्रथम राज्याभिषेक के समय उसने अबुल मुजफ्फर आलमगीर की उपाधि धारण की एवं द्वितीय में मुजफ्फर मोइनुद्दीन औरंगजेब बहादुर आलमगीर बादशाह गाजी की उपाधि धारण की थी। तो इसका जो है दो बार राज्याभिषेक हुआ था औरंगजेब का। तेईसवां क्वेश्चन है, दारा शिकोह को मुलाहिद किसने कहा था? तो मोहम्मद काजिम ने कहा था। डी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। चौबीसवां क्वेश्चन है, शेरशाह के शासन के समय किस विभाग का अध्यक्ष राज्य की आय और व्यय की देखभाल करता था? तो वह था दीवान ए वजारत। ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। सूर वंश का संस्थापक एवं सबसे महान शासक शेरशाह सूरी था और राज्य की आय व्यय की देखभाल करने वाले अध्यक्ष को दीवान ए वजारत कहा जाता था। यह लगान और अर्थव्यवस्था का प्रधान था और राज्य की आय व्यय की देखभाल करना तथा अन्य मंत्रियों के कार्यों की देखभाल करना भी उनका दायित्व था। तो ये विकल्प आपका सही हो जाएगा यहाँ पे। पच्चीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस सम्राट के शासनकाल के अंतिम वर्षों में वतन जागीर की अवधारणा अस्तित्व में आई थी? तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा, अकबर, अकबर के शासनकाल में। और छब्बीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे मुगल शासकों के काल के दौरान न्यायिक प्रणाली में सर्वोच्च पद पर नियुक्त किया गया था? तो यहाँ जो सही होगा ए ऑप्शन, काजी उल कुजात। काजी उल कुजात को मुगल शासकों के काल के दौरान न्यायिक प्रणाली में सर्वोच्च पद पर नियुक्त किया गया था और मुख्य काजी को सहायता के लिए मुफ्ती नियुक्त होते थे, जो कि कानून की व्याख्या करते थे, जिसके आधार पर मुख्य काजी वह निर्णय देता था। तो ये विकल्प सही हो जाएगा यहाँ। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, पश्चिमी भारत आने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? तो वह था थॉमस स्टीफेंस। ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। पश्चिमी भारत पहुंचने वाला प्रथम ब्रिटिश थॉमस स्टीफेंस था, जो कि एक अंग्रेज अंग्रेजी जेसुइट पुजारी और मिशनरी था, जो अक्टूबर पंद्रह सौ उन्यासी पंद्रह सौ उन्यासी ईस्वी में गोवा पहुंचा था। विलियम हाकिंस या कैप्टन हाकिंस ये सोलह सौ आठ ईस्वी में जहांगीर के दरबार में, और सो जॉन मिंडेनहाल मिंडेनहाल ये पंद्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में भारत आया था। और टॉमस रो पूछा जाता है, टॉमस रो सोलह सौ पंद्रह ईस्वी में मुगल दरबार में आया था। तो यहाँ ये ऑप्शन जो है सही होगा। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक मोहम्मद बिन तुगलक के विषय में सही नहीं है? तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा कि वह कभी किसी मंदिर नहीं गया था, ये मोहम्मद बिन तुगलक के विषय में सही नहीं है। बाकी वह सार्वजनिक रूप से होली खेला था, सही है। वह गंगा जल का पान करता था, ये भी सही है। और उसने हिंदू अमीरों को नियुक्त किया था, ये भी आपका सही है। उनतीसवां क्वेश्चन है, सोनधर शब्द का प्रयोग किसानों के दिए जाने वाले ऋण के रूप में किसके समय में हुआ था?
तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा आपका, मोहम्मद तुगलक के समय में। मोहम्मद बिन तुगलक ने किसानों के विकास के लिए उन्हें सोनधर, शब्द याद रखिएगा, सोनधर नामक कृषि ऋण प्रदान किए थे और यह ऋण राज्य की ओर से किसानों को अत्यंत कम ब्याज पर उपलब्ध कराया जाता था। फिरोज शाह तुगलक जब शासक बना तो उसने सोनधर नामक ऋण को वह माफ कर दिया। तीसरा क्वेश्चन है, इतिहासकार जियाउद्दीन बर्नी के अनुसार दिल्ली का आदर्श सुल्तान था, तो वह था फिरोज शाह तुगलक। जियाउद्दीन बर्नी के अनुसार दिल्ली का आदर्श सुल्तान फिरोज शाह तुगलक था और बर्नी एवं अफीफ दोनों ही फिरोज शाह तुगलक को आदर्श एवं श्रेष्ठ सुल्तान मानते हैं। तारीख़ फिरोज शाही में बर्नी ने लिखा है कि सुल्तान मुइजुद्दीन बिन साम के उपरांत समय तथा युग के बादशाह सुल्तान फिरोज शाह के समान कोई भी शिष्ट, सज्जन, दयालु, कृपालु, दूसरे के अधिकार पहचानने वाला तथा कर्तव्यनिष्ठ, इस्लाम के नियमों में विश्वास रखने वाला बादशाह दिल्ली के राज सिंहासन पर आरूढ़ नहीं हुआ। और इसी ग्रंथ में बर्नी ने फिरोज शाह को एक आदर्श सुल्तान भी घोषित किया है। तो एक प्रश्न जो है यहाँ से पूछा जा सकता है कि तारीख़ फिरोज शाही की रचना किसने की है? तो जियाउद्दीन बर्नी ने। यहाँ पे आपका ये ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, सल्तनत युग में मजलिस ए खलवत क्या थी? तो वह था सुल्तान की एक परामर्शदात्री संस्था। बत्तीसवां क्वेश्चन है, फिरोज तुगलक ने केवल वे ही कर वसूल किए जिन्हें इस्लाम धर्म की मान्यता थी। निम्नलिखित में से कौन सा एक अतिरिक्त कर था जो फिरोज शाह ने लगाया था? तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा, सिंचाई कर। फिरोज शाह तुगलक इस्लाम का पालन करने वाला सुल्तान था। उसने इस्लामी कानूनों के द्वारा स्वीकृत केवल चार कर लगाए थे। पहला जजिया, उसके बाद जकात, खुम्स और खराज। ये चार कर था। खराज लगान कर था। खम्स ये युद्ध में लूटे गए धन का एक बटे पाँच भाग था जो कि सुल्तान के पास जाता था और चार बटे पाँच भाग वह सैनिकों में बांट दिया जाता था। जजिया ये हिंदुओं पर धार्मिक कर था। जकात ये मुसलमानों से लिया जाने वाला और उन्हीं के हितार्थ व्यय किए जाने वाला धार्मिक कर था जो कि संपूर्ण आय का ढाई प्रतिशत था। इसके अतिरिक्त उसने उलेमा वर्ग की स्वीकृति के पश्चात सिंचाई कर अथवा हक ए सर्व, तो दोनों ही पूछा जा सकता है, हक ए सर्व या फिर जो है सिंचाई कर इसने लागू किया था। फिरोज तुगलक सिंचाई कर लगाने वाला दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान था। तैंतीसवां क्वेश्चन है, बाजार नियंत्रण किस दिल्ली के सुल्तान से संबंधित है?
तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही होगा, अलाउद्दीन खिलजी। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कई बार ये पूछा भी गया है। खिलजी वंश का सबसे शक्तिशाली शासक अलाउद्दीन खिलजी था। उसने अपनी प्रजा की भलाई के लिए अनेक कार्य किए, जिसमें बाजार नियंत्रण प्रथम स्थान पर था। बाजार नियंत्रण से आशय है वस्तुओं का दाम हमेशा एक निश्चित दाम पर स्थिर रहे। संभवतः यह बाजार नियंत्रण नीति दिल्ली के आसपास क्षेत्रों में ही यह प्रभावी था। चौंतीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सल्तनत काल में कौन सी नई फसल को प्रयोग में लाना प्रारंभ किया गया? तो वह था नील। सी विकल्प सही होगा यहाँ पे। नील सल्तनत काल में शुरू की गई फसल है। पान का उद्भव स्थल मलाल द्वीप है। कौन सा? तो यह मलाल द्वीप है। वेदों में भी पान के सेवन की पवित्रता का वर्णन मिलता है। तो यहाँ सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा आपका। पैंतीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने इक्ता प्रणाली को समाप्त कर दिया था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने। बी ऑप्शन सी हो जाए। इक्ता प्रथा का अंत अलाउद्दीन खिलजी ने किया था और इस प्रथा को इल्तुतमिश ने शुरू किया था। तो यदि पूछा जाए इक्ता प्रणाली शुरू किसने किया था, तो इल्तुतमिश ने शुरू किया था और ख़त्म किसने किया, तो अलाउद्दीन खिलजी ने। इक्ता प्रणाली के अंतर्गत जो है सैनिकों या राज्य अधिकारियों को वेतन के बदले भूमि दी जाती थी। छत्तीसवां क्वेश्चन है, उस्र क्या था? तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही होगा कि मुसलमानों से लिया जाने वाला भूमि कर वह उस्र कहलाता था। अगला जो क्वेश्चन है, तुर्जुमा ए बराही किस विषय से संबंधित एक भारतीय ग्रंथ का फारसी रूपांतर है? तो यहाँ पे जो सही होगा आपका बी ऑप्शन ज्योतिष। तुर्जुमा ए बराही ज्योतिष विषय से संबंधित भारतीय ग्रंथ का फारसी रूपांतरण है। और अड़तीसवां प्रश्न है, किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर लक्ष्मी अंकित की गई थी? यहाँ पे डी ऑप्शन सही होगा, मोहम्मद गोरी। मोहम्मद गोरी ने लक्ष्मी प्रकार की आकृति जो है के सिक्के ढलवाए थे और कलचुरी तथा चंदेल सिक्कों पर भी लक्ष्मी की आकृति वह मिलती है। लेकिन यहाँ पूछा गया किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर लक्ष्मी अंकित की गई थी, तो मोहम्मद गोरी। उनतालीसवां क्वेश्चन है, चोल शासकों में से किसने चीन में अपने व्यापारिक दूत मंडल भेजे थे? तो यहाँ पे डी विकल्प सही होगा, उपर्युक्त सभी। चोल शासक राजराज, राजेंद्र तथा कुलोतुंग के समय में अपने व्यापारिक दूत मंडल चीन भेजे। कुलोतु कुलोतुंग ने तो जो है एक हज़ार सतहत्तर ईस्वी में बहत्तर सौदागरों का एक चोल दूत मंडल वह चीन को भेजा था। तो यहाँ डी ऑप्शन से हो जाएगा उपयुक्त सभी। चालीसवां प्रश्न है, चोल शासन में लगान वसूली का माध्यम था।
तो वह था ग्राम सभा। बी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। चोल शासक प्राचीन भारत के इतिहास में प्रसिद्ध हैं और स्वशासन में जो ग्राम सभाएं होती थीं उन्हें काफ़ी अधिकार दिया जाता था। जो लगान वसूली हुआ करता था उसका अधिकार ग्राम सभाओं को चोल शासन में दिया गया था। तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। इकतालीसवां क्वेश्चन है, समुद्रगुप्त के समय काजी का राजा कौन था? सॉरी कांची का राजा कौन था? तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा, विष्णुगोप। समुद्रगुप्त के समय कांची का राजा विष्णुगोप था और प्रयाग प्रशस्ति में समुद्रगुप्त द्वारा दक्षिण भारत में पराजित किए गए राजाओं की सूची, जिसमें कौशल का राजा महेंद्र था, उसके बाद कौशल का राजा मंटराज, उसके बाद जो है पिष्टपुर का राजा महेंद्रगिरी, कुट्टूर का राजा स्वामी दत्त, इनमें ये सभी थे। तो कांची का राजा पूछा गया है कौन था उस समय समुद्रगुप्त के समय, तो विष्णुगुप्त था। बयालीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक वाद्य यंत्र समुद्रगुप्त के सिक्कों पर अंकित है? तो वह बीड़ा। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। समुद्रगुप्त के सिक्कों पर बीड़ा का चित्रण वर्णित है। समुद्रगुप्त ने मुख्य रूप से स्वर्ण सिक्के जारी किए। उसके राज्य में तांबे के सिक्के का प्रचलन नाम मात्र का था। तैंतालीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित आरोहण क्रम की प्रशासनिक संरचना में किसका क्रम सही है? तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा, स्थानीय, द्रोणमुख, कार्वतिक, फिर संग्रहण। मौर्य प्रशासन का स्तरीय खंड देखा जाए तो उसमें था साम्राज्य पहला, दूसरा प्रांत, तीसरा था आहार या विषय, चौथा स्थानीय था जो कि आठ सौ ग्रामों का समूह होता था, द्रोणमुख ये चार सौ ग्रामों का समूह होता था, उसके बाद खारवटिक या इसे कार्वतिक कहा जाता था, ये दो सौ ग्रामों का समूह होता था, उसके बाद सातवां जो था संग्रहण था जो कि सौ ग्रामों का समूह होता था। तो यहाँ विकल्प में आप देख सकते हैं सी ये आपका अवरोही क्रम में सही है, ना कि ये आरोही क्रम में। तो आपका यहाँ पे सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। और अगला जो क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन सा स्रोत ये चंद्रगुप्त मौर्य को क्षत्रिय मानता है? तो डी विकल्प सही होगा यहाँ, दिव्यवदान। बौद्ध ग्रंथ दिव्यवदान चंद्रगुप्त मौर्य को क्षत्रिय मानता है, जबकि विशाख दत्त का विशाख दत्त के द्वारा लिखा गया है मुद्रा राक्षस, इन्हें वृषल कुल का ये बताते हैं। तो यदि पूछा है मुद्रा राक्षस की रचना किसने की है, तो विशाख विशाख दत्त ने। और यहाँ पे पूछा गया है कि कौन सा स्रोत जो है चंद्रगुप्त मौर्य को क्षत्रिय मानता है, तो वह है दिव्यवदान। पैंतालीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में किस के साथ धर्मयज्ञ शब्दावली संबंधित है?
तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही होगा, सारनाथ बौद्ध विहार। सारनाथ बौद्ध विहार से धर्मयज्ञ शब्दावली संबंधित है। और आपको पता होगा कि गौतम बुद्ध ने सबसे पहला जो उपदेश दिया था वह सारनाथ में दिया था, जिसे धर्मचक्र धर्मचक्र प्रवर्तन कहा जाता है। छियालीसवां क्वेश्चन है, नारायण के साथ विष्णु के तादात्म्य का प्राचीनतम उल्लेख प्राप्त होता है, तो वह महाभारत से। बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। नारायण के साथ विष्णु की तादात्म्य का उल्लेख सर्वप्रथम महाभारत के शांति पर्व में मिलता है, जहाँ उन्हें सर्वव्यापी एवं सभी को उत्पन्न करने वाला बताया गया है। सैंतालीसवां प्रश्न है, राजत्व का दैवी उत्पत्ति का सिद्धांत प्रथम बार पाया जाता है, तो यह उत्तर वैदिक साहित्य में। बी विकल्प आपका सही हो जाएगा। राजत्व के दैवी उत्पत्ति का सिद्धांत सर्वप्रथम उल्लेख ऐतरेय ब्राह्मण में किया गया था और ऐतरेय ब्राह्मण ये उत्तर वैदिक कालीन रचना थी। राजा सामान्य उपाधियों के स्थान पर राजाधिराज, सम्राट, एकराट जैसी उपाधियां ये धारण करने लगे थे। अड़तालीसवां क्वेश्चन है, ये सुमेलित करना है, एक जो है सूची दिया गया है, आपको बताना है कौन सा ऑप्शन सही होगा यहाँ कोड के माध्यम से। तो सबसे पहला जो दिया गया है वेदांत सूत्र, इसका संबंध होगा वादरायण से, इनकी एक का तीसरा। फिर है वैशेषिक सूत्र, इसका संबंध हो जाएगा कणाद से, बी का चौथा। फिर है योग सूत्र, इसका संबंध होगा पतंजलि से, सी का दूसरा। फिर है पूर्व मीमांसा, इसका संबंध हो जाएगा जैमिनी से, यानी कि डी का पहला। तीन चार दो एक, तीन चार दो एक आप देख सकते हैं, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। उनचासवां क्वेश्चन है, प्राचीन भारत में लंबाई नापने की इकाई क्या कहलाती थी? तो वह रक्तिका कहलाता था, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। पचासवां क्वेश्चन है, सिंधु घाटी की लिपि की सूचना प्राप्त होती है, तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही होगा, मोहरों से। और इक्यावनवां क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का स्थल सिंधु सभ्यता का केंद्र नहीं है? तो वह है कोल्डिहवा, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। सिंधु सभ्यता के प्रमुख स्थलों में उत्तर प्रदेश का विशेष योगदान है। यहाँ के प्रमुख स्थल आलमगीरपुर, सोथी, हुलास, हुलास जो है सहारनपुर के पास है, बड़ा गांव, ये सभी प्रमुख हैं। जबकि कोल्डिहवा ये आपका इलाहाबाद, जो कि वर्तमान नाम अब इलाहाबाद का प्रयागराज हो गया है, स्थित पाषाणकालीन स्थल माने जाते हैं। बावनवां क्वेश्चन आपका, हड़प्पा संस्कृति से जुड़ा पुरास्थल सुतकागेंडोर किस नदी के तट पर स्थित है? तो यह दास्क नदी के तट पर स्थित है।
अगला जो क्वेश्चन है अब आपका कि हड़प्पा की ईंट के माप का अनुपात है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन से हो जाएगा एक अनुपाते दो अनुपाते चार। हड़प्पा की ईंटों का अनुपात जो था वह एक अनुपाते दो अनुपाते चार है। और एक और अनुपात जो है पूछा जाता है, ये याद रखिएगा सात अनुपाते चौदह अनुपाते अट्ठाईस, ये भी जो है यदि ऑप्शन में रहे तो सही हो जाएगा, नहीं तो एक अनुपाते दो अनुपाते चार। अगला जो क्वेश्चन है, इनमें से किन्हें भारत के प्राग इतिहास के अध्ययन को आरंभ करने का श्रेय दिया जाता है? तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा, Robert Bruce Foote. Robert Bruce Foote ये ब्रिटिश भूगर्भ वैज्ञानिक और पुरातात्विक थे। जियोलॉजिकल सर्वे से संबद्ध ब्रूस फुट ने सर्वप्रथम अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में भारत में पाषाणकालीन बस्तियों के अन्वेषण की शुरुआत की। पचपनवां क्वेश्चन है आपका, प्राग प्रागैतिहासिक काल का कौन सा स्थल ताम्बवती ताम्बवती नाम से प्रसिद्ध है? तो वह आहाड़, सी ऑप्शन सी हो जाएगा। आहाड़ का प्राचीन नाम ताम्बवती है। यह स्थान अरावली पर्वत मालाओं से घिरा हुआ उदयपुर के पूर्व में आहाड़ नदी के किनारे पर बसा हुआ है। अगला क्वेश्चन है, नौपाषाण काल में वह कौन सा स्थान था जहां से बड़ी संख्या में हड्डी के बने औजार एवं हथियार प्राप्त हुए हैं? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए चिरांद। उन्नीस सौ बासठ तिरसठ ईस्वी में प्रोफेसर वी के सिन्हा के नेतृत्व में बिहार के चिरांद, यदि पूछा जाए चिरांद किस जगह है या राज्य में है तो बिहार में है। बिहार के चिरांद नामक ग्रामीण स्थल की खुदाई के बाद नौ पाषाणिक अवशेष प्राप्त हुए। खुदाई के दौरान भारी मात्रा में हिरन के सींगों द्वारा निर्मित हथियार एवं औजार प्राप्त हुए हैं। अगला क्वेश्चन है, मेसोलिथिक युग से संबंधित इनमें से कौन सा बयान गलत है? तो इनमें गलत जो है ए ऑप्शन हो जाएगा कि यह मेसो मेसोलिथिक तथा नियोलिथिक युग के बीच की संक्रमण अवधि रही है, ये आपका सही नहीं है। अंठावनवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने बालाथल का उत्खनन किया था? यहाँ पे डी ऑप्शन से हो जाएगा बी एन मिश्रा। बालाथल जो कि राजस्थान में है, ये राजस्थान का उत्खनन जो है बी एन मिश्रा ने किया और यह नवीनतम ज्ञात स्थल है। उनसठवां क्वेश्चन है, बाबर की मृत्यु छब्बीस दिसंबर पंद्रह सौ तीस ईस्वी में हुई और उसे आगरा के आराम बाग में दफनाया गया। बाद में शेरशाह के शासनकाल के दौरान उसके शरीर को निम्नलिखित में से किस स्थान पर ले जाकर दफनाया गया?
तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा, काबुल में। छब्बीस दिसंबर पंद्रह सौ तीस को ईस्वी में जो है आगरा में बाबर की मृत्यु हो गई थी और उसे आगरा में नूर अफगान, जिसका आधुनिक नाम आराम बाग है, में दफनाया गया, परंतु बाद में उसे काबुल में उसी के द्वारा चुने गए स्थान पर दफना दिया गया। साठवां क्वेश्चन है, निम्न में से किस सुल्तान के काल में फिरदौसिया सूफियों को उत्पीड़न व प्राणदंड झेलना पड़ा? तो यहाँ डी ऑप्शन सही होगा, फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में। अगला क्वेश्चन है, वह कौन सा हिंदू चित्रकार था जो कि जहांगीर द्वारा ईरान के शाह अब्बास प्रथम का छायाचित्र बनाने के लिए भेजा गया था? तो सी ऑप्शन सही होगा, बिशन दास। मुगल शासकों में जहांगीर सबसे अधिक चित्रकला में रुचि रखता था। उसके दरबार में अबुल हसन और मंसूर जैसे चित्रकार रहते थे। इसके अतिरिक्त मोहम्मद मुराद, बिशन दास, मनोहर तथा गोवर्धन ये सभी ये भी थे और बिशन दास छवि चित्र बनाने में सिद्धहस्त थे। जहांगीर ने उसे ईरान के शाह अब्बास का प्रथम का जो है चित्र छायाचित्र बनाने के लिए भेजा था, जिसका वर्णन जहांगीर ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए जहांगीरी में की है। तो जहांगीर की आत्मकथा का नाम पूछा जाए तो वह तुजुक ए जहांगीरी। अगला क्वेश्चन है, पंद्रह सौ छप्पन में दिल्ली को खोने वाला हिंदू शासक कौन था? तो वह था हेमू। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में दिल्ली को खोने वाला हिंदू शासक हेमू था। पानीपत का द्वितीय युद्ध जो कि पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी को मुगल सम्राट अकबर व हेमू के बीच हुआ। इसके पूर्व हेमू ने दिल्ली पर अधिकार कर स्वयं को स्वतंत्र शासक घोषित कर विक्रमादित्य की उपाधि धारण कर ली थी। पानीपत के द्वितीय युद्ध में हेमू की पराजय हुई थी। तिरसठवां क्वेश्चन है, ब्रिटिश काल के दौरान भारत का शीर्ष न्यायालय निम्नलिखित में से कौन सा था? तो वह था privy council. C option C हो जाएगा। सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में जो है कलकत्ता में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई और सर एलिजा इम्पे को मुख्य न्यायाधीश तथा तीन अन्य जिनमें थे चेम्बरलिन, लिमेस्टर एवं हाइड को न्यायाधीश बनाया गया था। और यह अभिलेख न्यायालय था, इसके विरुद्ध अपील वह प्रीवी काउंसिल में होती थी। इस प्रकार ब्रिटिश शासनकाल के दौरान भारत का शीर्ष न्यायालय वह प्रीवी काउंसिल था। तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आपका जो है इतिहास का दूसरा प्रैक्टिस सेट, जो कि टीजीटी और पीजीटी दोनों के लिए ही महत्वपूर्ण है। टीजीटी में जिनका सामाजिक विषय होगा, जो इतिहास से कॉम्बिनेशन जिनका होगा, उनके लिए जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो वीडियो यदि पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलता रहे। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
दोस्तों, यदि आप यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एससी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं या कर रहे हैं तो आप अनअकैडमी लर्निंग प्लेटफॉर्म से जुड़ के जो अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से कर सकते हैं और एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। इसके लिए आपको अनअकैडमी का सबसे पहले लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना होगा प्ले स्टोर से जाके। फिर मोबाइल नंबर के थ्रू आप जो है लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद आप अपना गोल सेलेक्ट करेंगे। गोल यानी कि आप किस एग्जाम की जो है प्रिपरेशन करना चाहते हैं। यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एससी आपको जो है सेलेक्ट करना है। यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद आपके सामने जो है पूरा वीडियो ओपन हो जाएगा। फिर वीडियो को जो है आप देखने के लिए हमारा रेफरल कोड यूज जरूर कीजिएगा exam learner, और subscription लेते समय भी आप हमारा रेफरल कोड exam learner ज़रूर यूज कीजिएगा, जिससे आपको टेन परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो एक रेफरल कोड आपसे मांगा जाएगा, तो आप रेफरल कोड डालेंगे तो फ्री में जो वीडियो आप अनअकैडमी पे पड़ा हुआ है वो देख सकते हैं। और subscription लेने के समय यदि आप रेफरल कोड यूज करते हैं हमारा, तो आपको जो है टेन परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा। रेफरल कोड आपको डिस्क्रिप्शन में भी नीचे मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं कि यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एससी का जो है न्यू अनाउंसमेंट है अनअकैडमी पर। यदि आप चौबीस मंथ का subscription लेते हैं तो तीन मंथ का जो है आपको एक्स्ट्रा subscription दिया जाएगा। यदि बारह मंथ का subscription लेते हैं तो आपको दो मंथ का एडिशनल यानी कि एक्स्ट्रा subscription आपको फ्री में दिया जा रहा है। उसके बाद अनअकैडमी पर जो है Fateh U P P C S scholarship test A जो है डेली आपका डेली नहीं, ये संडे को ग्यारह बजे कराया जाता है और इसका जो है सॉल्यूशन भी आपको दिया जाएगा, तो आप टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं। उसके बाद अनअकैडमी प्लस subscription लेते हैं तो इतने सारे फीचर्स जो है आपको अवेलेबल कराए जाएंगे। उसके बाद जो अनअकैडमी पर प्रगत U P P S C R O R O prelims का जो टेस्ट सीरीज है उसका शेड्यूल दिया गया है यहाँ पे। फिर बैच कोर्सेज जो अवेलेबल हैं अनअकैडमी पे वो है U P P S C mains optional, political science हो गया, सोशियोलॉजी, हिंदी एंड हिस्ट्री, ये सभी अवेलेबल हैं। तो जो लोग subscription लेना चाहते हैं आप जाके अनअकैडमी पे ले सकते हैं। उसके बाद यूपीपीएससी का Prelims दो हज़ार इक्कीस बैच कोर्स जो है ये आपका नौ जुलाई से शुरू हो रहा है, तो जो लोग यूपीपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं तो वो जुड़ सकते हैं यहाँ पे। फिर जो है आप लक्ष्य यूपीपीएससी दो हज़ार बाईस, ये बारह मंथ का Prelims प्लस मेन्स का जो है कंप्लीट बैच कोर्स है, जो कि चौदह जुलाई से बैच शुरू हो रहा है। तो जो लोग इस बैच से जुड़ना चाहते हैं आप जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है। इनमें से आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो आप अनअकैडमी पे जुड़ सकते हैं। हमारा रेफरल कोड यूज कीजिएगा exam learner, जिससे आपको टेन परसेंट का जो है एडिशनल डिस्काउंट तत्काल मिल जाएगा। और आप टेलीग्राम पे भी जो है ज्वाइन कर सकते हैं। तो जो है यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और यदि आप जो है अनअकैडमी से जुड़ना चाहते हैं तो आप जाके प्ले स्टोर से अनअकैडमी का ऐप तुरंत डाउनलोड कर लीजिए और फ्री में जो भी वीडियो आप देख सकते हैं। subscription लेना चाहते हैं तो आप subscription भी ले सकते हैं। हमारा रेफरल कोड जरूर यूज कीजिएगा exam learner, जिससे आपको टेन परसेंट का जो है एडिशनल डिस्काउंट तत्काल मिल जाएगा।